जिज्ञासु मित्रों, बहुत बहुत अभिनंदन है आपका दिव्य सृजन में। प्रत्येक दिवस की भांति आज भी हम लाइव चर्चा के इस कार्यक्रम में एक विषय लेकर, जो कि विषय है मानस रोग का, इस विषय पे हम चर्चा करेंगे। मानस रोग रामचरितमानस का यह विषय है। रामचरितमानस पे ही हमारी चर्चा आगे बढ़ रही है। अभी भी कुछ विषय है रामचरितमानस पर जिन पर हम चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आज का जो विषय है, यद्यपि रामचरितमानस पर अब कुछ ही विषय बचे हैं जिन पर चर्चा करना है, और फिर हम इस ग्रंथ पर व्याख्या का समापन कर कर नई दिशा में नए विषयों पर चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो रामचरितमानस में एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा है। रामचरितमानस की विशेषता यह है कि यह कलयुग के समस्याओं पर चर्चा बहुत करती है। कलयुग में जो समस्याएं हैं उन पर चर्चा करती है और उसका निवारण भी बताती है। उसका निवारण योग से है, ज्ञान से है, भक्ति से है। ऐसी बातें भी रामचरितमानस में बार बार प्रमाणित किया गया है। लेकिन बहुत बढ़िया से कलयुग के कलयुगी समाज में कैसी परिस्थितियां बनती है, और यह भी नहीं कि वो एक प्रकार से इसकी निंदा कर रहे हों, वो बस बता रहे हैं कि तमोगुण के बहुत बढ़ने से ऐसी ऐसी परिस्थितियां बननी शुरू हो जाती हैं। तो वैसे ही कलयुग की एक विशेषता है मानस रोग। मास, मानस रोग जो है, मेंटल डिजीजेस, मेंटल डिसऑर्डर्स। आजकल हम इस मेंटल डिसऑर्डर्स को कई नाम से आजकल हम नाम देते हैं। डिप्रेशन कहते हैं हम, हाइपरटेंशन कहते हैं हम, पर्सनालिटी डिसऑर्डर कहते हैं हम, बाइपोलर बोलते हैं कुछ लोग, फिर स्किज़ोफ्रीनिया बोलते हैं। थोड़ा सा हाई लेवल में चले जाते हैं तो जहाँ पर कुछ नॉर्मल से अलग चीज़ें होनी शुरू हो जाती हैं हमारे साथ, तो अनेकों नाम दिए गए हैं, personality disorder, bipolar, schizophrenia, depression, hypertension, अनेकों चीज़ें हैं, ठीक ना। एंगर डिसऑर्डर्स होते हैं। तो बहुत तरह की चीज़ें होती हैं, बहुत तरह की इस तरह की समस्याएं होती हैं जो मन से संबंधित होती हैं। तो मन से संबंधित होने के कारण मानसिक रोगों की विकास हो जाता है। यद्यपि मानसिक रोग तो शुरू से हैं, लेकिन कलयुग में इनका विशेष प्रभाव होता है। इसलिए गरुड़ जी मानस रोगों की गरुड़ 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 जी सात प्रश्न करते हैं काकभूषणी जी से, सात प्रश्न। उनमें संतों के विषय में प्रश्न करते हैं, मनुष्य देह के विषय में प्रश्न करते हैं कि सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण शरीर कौन सा है जिसे कि मुक्ति संभव है। तो नरतन के बारे में काकभूषणी जी समझाते हैं। फिर मानस रोगों की जब चर्चा करते हैं कि मानस रोग क्या है, ये मन के रोग हैं और अनेक प्रकार से हमारे शरीर को प्रभावित करते हैं जो मन के रोग हैं।
तो मन के रोग अब दूर कैसे होंगे उस पर भी हम चर्चा कर लेंगे। तो तुलसीदास जी यहाँ पर मानस रोग की चर्चा करते हुए जो बातें लिखते हैं वो लिखते हैं कि मानस रोग एक तो वो कहते हैं कि निंदा, निंदा करना एक मानस रोग है। जो निंदक है उसकी गति बहुत ही बुरी होती है। सबके निंदा जे जड़ करही ते चमगादुर हो ही अवतरही। जो सबकी निंदा करने में जो व्यक्ति लगा रहता है वो चमगादड़ होकर जन्म लेते हैं। हे तात अब मानस रोगों को सुनिए, सुनहु तात अब मानस रोगा, जिनते दुख पावही सब लोगा। तो सुनहु तात अब मानस रोगा, मानस रोगों के बारे में सुनिए, जिनते दुख पावही सब लोगा, जिससे कि सारे लोग, सारे मनुष्य समाज दुख पाता है। निंदा भी एक मानस रोग है और बहुत बुरा कर्म है जिसका परिणाम बहुत भयंकर होता है, किसी का हमेशा निंदा करते रहना। तो अब यहाँ पे चर्चा वो मानस रोगों की करते हुए लिखते हैं कि अब दूसरे मानस रोग कौन से हैं। मोह सकल व्याधिन करी मूला। मोह जो है वह भी मन का एक रोग है और वो सभी व्याधियों की जड़ है, दूसरी सभी बीमारियों की जड़ है। मोह सकल व्याधिन कर मूला, तिनते पुनि उपजही बहुसूला। मोह से बहुत सारी व्याधियां, व्याधियों का वो जड़ है, तिनते पुनि उपजही बहुसूला, और बहुत तरह के शूल, बहुत तरह के कांटे, बहुत तरह के दुख तकलीफों को ये उत्पन्न करती है। तिनते पुनि उपजही बहुसूला। काम बात कफ लोभ अपारा, क्रोध पित्त नित छाती जारा। काम बात कफ लोभ अपारा, जो काम है वह वात है, वात रूप में होता है, वायु रूप में। अब यहाँ पर वो तत्वों का संबंध बनाते हैं कि काम और वात, वायु बिगड़ने से या वायु बढ़ने से काम विकार बढ़ जाता है, पित्त बढ़ने से क्रोध विकार बढ़ जाता है, क्रोध पित्त नित छाती जारा। काम बात कफ लोभ अपारा, क्रोध पित्त नित छाती जारा। ठीक है, सब रोगों की जो जड़ है वह मोह रूपी और उन सभी व्याधियों का वो मूल है और अनेकों शूल उत्पन्न करने वाला है। काम वात है, लोभ अपार, लोभ कफ बढ़ने से, अब यहाँ पर वो थोड़ा सा संबंध भी बना रहे हैं तत्वों से। जो धातु है हमारे शरीर में आपके वात कफ पित्त, तो वात से काम विकार की वृद्धि होती है, कफ से लोभ विकार की वृद्धि होती है और पित्त से क्रोध विकार, पित्त बढ़ने से क्रोध बढ़ता है, कफ बढ़ने से लोभ बढ़ता है और वायु बढ़ने से, वात बढ़ने से काम विकार भी बढ़ता है।
ठीक है, तो जिनको भी अगर लोभ से संबंधित ज़्यादा समस्याएं हैं, क्रोध ज़्यादा आता है, तो अपने शरीर में पित्त की मात्रा को कम कीजिए। ठीक है, यदि आपको काम विकार बहुत ज़्यादा आता है, अनेकों प्रकार के काम विकारों से लोग ग्रसित रहते हैं, तो वो ज़्यादा यदि आता है तो वायु भी बढ़ने से ऐसा होता है। ठीक, तो अगर हम उसको संयमित कर लें, उनको सही जगह पे हम ले आएँ और सही जगह पे हम रख लें, तो काम वात कफ लोभ अपारा, क्रोध पित्त नित छाती जारा। क्रोध जो है, पित्त जो है क्रोध को बढ़ाने वाला है। ठीक, तो ये सारी समस्याएं हमारे जीवन में आती हैं इन तत्वों से, ये मानसिक रोग के रूप में सामने समस्याएं आती हैं इन सब चीज़ों के बढ़ने से। लेकिन अगर व्यक्ति अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखे, इन तत्वों का ध्यान रखे और विजातीय द्रव्यों को, जो टॉक्सिक एलिमेंट्स हैं बॉडी के अंदर, उसको बाहर निकालिए शरीर से। डिटॉक्सिफिकेशन जरूरी है। इसीलिए इस चैनल के माध्यम से हम ध्यान योग और प्राकृतिक चिकित्सा का कोर्स चलता है। नेचुरोपैथी जो प्राकृतिक चिकित्सा है, वास्तव में डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस है। अपने शरीर से विजातीय द्रव्यों को बाहर निकालने का एक तरीका है। ठीक है, तो विजातीय द्रव्यों को बाहर निकालने का एक तरीका है, डिटॉक्सिफिकेशन का एक मेथड है नेचुरोपैथी। तो प्राकृतिक चिकित्सा और ध्यान योग इसीलिए साथ साथ चलता है, क्योंकि दोनों मन के ऊपर कार्य करते हैं। शरीर को स्वस्थ रखना, शरीर के तत्वों को संतुलन में रखना, ये प्राकृतिक चिकित्सा से बहुत ही आसानी से हो जाता है, सरलता से हो जाता है। और फिर जब तत्व संतुलन में थोड़े रहेंगे तो फिर ध्यान करना बहुत अच्छा होगा, ध्यान आपका अच्छा रहेगा, ध्यान सहजता से लगेगा, आप ध्यान का लाभ उठाएंगे, आप ध्यान का आनंद उठाएंगे। ध्यान के मार्ग पर बहुत तीव्रता से आप आगे बढ़ेंगे अगर आप इन सब चीज़ों को सही ढंग से कर लेते हैं तो, प्राकृतिक चिकित्सा और ध्यान विधि को सीख लेते हैं तो। इसलिए ध्यान योग का कोर्स जो कि 14 मई से शुरू होने वाला है, आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं जरूर ज्वाइन करके इसका लाभ उठाइए। कम समय है, अब मात्र 10 दिन का समय है ज्वाइन करने के लिए। जिनको करना है वो अवश्य संपर्क करें दिए हुए नंबर पर। ठीक है, तो आगे लिखते हैं कि आगे कौन-कौन से मानस रोग हैं। अब इन मानस रोगों से कौन-कौन से, पहला तो मोह हो गया, फिर काम हो गया, फिर लोभ हो गया और फिर क्रोध हो गया। दूसरे मानस रोग भी पैदा होते हैं। ममता दाद कंडू ईर्षाई, हर्ष विषाद गरह बहुताई, परसुख देखी जरनी सोई छई, कुष्ठ दुष्टता मन कटुलई। ममता दाद के समान है। जो ममता किसी चीज में आसक्ति पैदा हो जाती है वो दाद के समान है। ईर्ष्या जो खुजली के समान है। ममता दादु कंडू ईर्ष्या, कंडू मतलब खुजली, डाह इसको कहते हैं, आदमी को खुजली करने की आदत। जो ईर्ष्या है, जो ईर्ष्यालु प्रवृत्ति है, वो खुजली के समान है। ममता दाद ईर्ष्या खुज, ईर्ष, कंडू ईर्ष्याई, हर्ष विषाद गले के रोगों की अधिकता है।
हर्ष विषाद जो है वो शरीर में पैदा होने वाले गले के रोगों की अधिकता के समान है। पराये सुख को देखकर पर सुख देखी जरनी सोई छई, दूसरों का सुख देखकर जो जिसकी हृदय, जिसकी छाती जलती है, दूसरों का सुख देखकर जिसकी छाती जलती है, पर सुख देखी जरनी सोई छई, दुष्टता और मन की कुटिलता बढ़ जाती। कुष्ठ दुष्टता मन कटुलई, ये जो दुष्टता है, मन में जो कुटिल भाव है, ये कोढ़ के समान है। तो मन के अंदर किसी को देखकर जलना, कुटिल भाव रखना, किसी को नुकसान पहुंचाने के भाव रखना, षड्यंत्र करने के भाव, क्योंकि ये सब मन के विकार हैं। और ये दूसरों को क्या नुकसान पहुंचाएंगे, जो मन है ना वो दुधारी तलवार है, डबल एज स्वॉर्ड है वो मन, डबल एज स्वॉर्ड। तो दुधारी तलवार, दोनों तरफ इसकी धार होती है, एक तरफ दूसरों को काटेगी तो एक तरफ खुद को काटती है ये, ठीक है ना। ये इस मन की समस्या है। तो दूसरों के प्रति ईर्ष्या भाव रखना, दूसरों के प्रति नुकसान करने का भाव रखना, इस तरह के जो अनेकों भाव हमारे मन में आते हैं, वो दूसरों का नुकसान कितना करेंगे लेकिन हमारा नुकसान तो पक्का करते हैं। हम अपने मन को गिराते हैं, मन का पतन करते हैं और मन में बहुत सारे नकारात्मक भावनाएं लेकर आते हैं, ठीक ना। तो ये हमें विचार करना, ये मानस रोगों का विषय है। तो अनेक मानस रोगों की चर्चा, ईर्ष्या हो गया, चर्चा हो रही है, ममता हो गया, और ईर्ष्या खुजली के समान है, ममता दाद के समान है, आसक्ति और ईर्ष्या दाद खुजली के, दाद खाद खुजली, खुजली बोलते हैं ना हम लोग, तो उसके समान ये है। और दूसरों की उन्नति को देखकर ईर्ष्या रखना, ये और भी दूसरी समस्या है। अहंकार अति दुखद डमरुआ, डमरू मतलब गांठ, गांठ मतलब कैंसर, ठीक ना, ट्यूमर, ठीक है। तो अहंकार अति दुखद डमरुआ, यहां पर डमरुआ का अर्थ है गांठ से मतलब है, कैंसर से मतलब है, ट्यूमर, ट्यूमर ब्रेन ट्यूमर हो जाएगा तो फिर क्या होगा सोचिए। तो अहंकार अति दुखद डमरुआ, दंभ कपट मद मान नेहरुआ। और जो दंभ और कपट है, मद और मान है, अहंकार है, यह नसों का न्यूरो सिस्टम में प्रॉब्लम है आपके। नेहरुआ मतलब यहाँ नसों का रोग, नसों के रोग से मतलब है। डमरू मतलब ट्यूमर से मतलब है। अहंकार अति दुखद डमरुआ, दंभ कपट, जिसके मन में अहंकार है समझो उसको ट्यूमर हो रखा है, उसके माइंड को ट्यूमर हो रखा है। एक ट्यूमर आपके बॉडी को होता है, ब्रेन को होता है, किसी ऑर्गन में ट्यूमर हो जाता है, लेकिन अहंकार अति दुखद डमरुआ, ये अहंकार रूपी जो ट्यूमर है ये बड़ा खतरनाक है। दंभ कपट मद मान नेहरुआ, दंभ कपट मद और मान जो ये नसों न्यूरो सिस्टम का डिसऑर्डर है।
तृष्णा उदर वृद्धि अति भारी, और जो तृष्णा है, तृष्णा बहुत कुछ प्राप्त करने की, हमेशा ये चाहिए वो चाहिए ये चाहिए, तृष्णावंत जगत में दुखी, तृष्णावंत जगत में दुखी, आठ पहर कंगाल जिन पाया संतोष धन तेजन माला माल। तो तृष्णावंत जगत में दुखी, तो तृष्णा उदर वृद्धि अति भारी, जो तृष्णा है वो उदर वृद्धि के समान है। पेट जैसे बढ़ जाता है ना, पेट जैसे फैल जाता है, आदमी का तोंद निकलती रहती है ना, बढ़ती रहती है तोंद, तृष्णा उस समान है। तृष्णा उदर वृद्धि अति भारी, त्रिविध ईशना तरुण तिजारी। और तीन प्रकार जो पुत्र धन और मान की प्रबल इच्छाएं हैं, प्रबल तिजारी हैं, ये सब बहुत कष्ट पहुंचाने वाली तृष्णा है। संसार में सांसारिक वस्तुओं की अत्यधिक प्राप्ति करने की जो तृष्णा है, ठीक, वो उद जलोदर रोग के भांति है। उदर वृद्धि जो जैसे पेट में पानी भर जाता है और पेट बढ़ना शुरू हो जाता है, बीमारी लग जाती है असामान्य रूप से, जलोदर रोग होता है, एक बीमारी होती है। नॉर्मल पेट निकलना, तोंद निकलना एक अलग बात है, लेकिन जलोदर रोग हो जाना, पानी भरने लग जाना और पेट असामान्य रूप से बढ़ जाना, ये जो है एक बीमारी बन जाती है। तो उस तरह से ये तृष्णा है। तृष्णा उदर वृद्धि अति भारी, त्रिविध ईशना तरुण तिजारी। एक व्याधि बस नर मरही, अरे मनुष्य के मरने के लिए एक ही व्याधि बहुत है, मनुष्य के मरने के लिए एक ही बीमारी बहुत है, लेकिन यहां पर तो अनेकों बीमारियां हैं। एक व्याधि बस नर मरही, ए असाध बहु व्याधि। और इस असाध को तो, असाध मतलब जिसने अपने आप को साधा नहीं, जिसने साधना नहीं की, ये असाध बहुत व्याधि, इस असाध ये और बहुत तरह की व्याधियां हैं जो असाधी है, मतलब साधा नहीं जा सकता उनको। पीड़ ही संतत जीव कहूं सो कि मिलहे समाधि। ये जीव को निरंतर अनेकों कष्ट हैं और ये सब कैसे शांत होगा? समाधि से शांत होगा। पीड़ ही संतत जीव कहूं सो कि मिलहे समाधि। ऐसी दशा में वह समाधि को कैसे प्राप्त होगा जो इतनी बीमारियों से ग्रसित है? और समाधि को प्राप्त होना ही तो सारी समस्याओं का समाधान है, जन्म मरण के चक्कर से मुक्ति है। नेम धर्म आचार तप ज्ञान यज्ञ जप दान, भेषज पुनि कोटिन नहीं रोग जाहि हरिजान। नियम धर्म आचार उत्तम आचरण तप ज्ञान यज्ञ जप दान तथा और करोड़ों औषधियां हैं, परंतु हे गरुड़ जी उनसे यह रोग नहीं जाते। तप कर लो, ज्ञान कर लो, यज्ञ कर लो, जप कर लो, दान कर लो, जी नहीं, बिना योग समाधि के कैसे होगा? यही विधि सकल जीव जग रोगी, शोक हर्ष भय प्रति वियोगी, मानस रोग कछुक मैं गाय हही सबके लखी बिरले न पाए। इस प्रकार जगत में समस्त जीव ही रोगी है, शरीर से तो शरीर और मन से भी रोगी है, जो शोक हर्ष भय प्रीति और वियोग के दुख से और भी दुखी हो रहा है। ये तो थोड़े से मानस रोगों की चर्चा मैंने की है। तुलसीदास जी कह रहे हैं मानस रोग कछुक मैं गाए, कछुक थोड़ा सा ही मैंने गाया है। ये है तो सबको, परंतु इन्हें जान पाए और कोई बिरले ही है। ये है तो सबको, परंतु इनको जान पाए। कई बार तो समझ में नहीं आता कि कौन सा रोग पकड़ लिया।
ठीक है, तो ये इस प्रकार के जानित छिज जी कछु पापी, नास न पाप ही जन परितापी, विषय कुपथ्य पाई अंकुरे, मुनि हृदय का नरबापूरे। प्राणियों को जलाने वाले ये पापी रोग जान लिए जाने से कुछ क्षण अवश्य हो जाते हैं। अगर रोग के बारे में पता चल गया तो वो कम हो जाएंगे। पता चल गया मेरे अंदर बहुत क्रोध है, बहुत लोभ है, तो उसमें कमी तो जरूर आ जाएगी, परंतु नाश नहीं होता। विषय रूप कुपथ्य पाकर ये मनुष्य मुनियों के हृदय में भी अंकुरित हो उठते हैं, ऋषि मुनियों के उसमें भी रोग उठते हैं। तब बेचारे साधारण मनुष्य क्या चीज़ है, रोग तो आएगा ही आएगा, परंतु समाधि ही वो अवस्था है, योग समाधि की ही वो अवस्था है जिससे कि मानस रोग पूर्णतः शांत होते हैं। इसलिए योग रहस्य को जानना जरूरी है, योग रहस्य को समझना जरूरी है। योग रहस्य से ही इन रोगों का सही सही निवारण हो पाता है, ज्ञान वैराग्य से ही सही सही हो पाता है, साधना से ही, आत्मज्ञान से। बिना आत्मज्ञान के मानसिक रोगों का निवारण संभव नहीं है। बिना आत्मज्ञान के मानसिक रोगों का निवारण संभव नहीं है, ये समझ लीजिएगा। तो इसीलिए योग की ओर बढ़ना चाहिए, स्वरूप ज्ञान की ओर बढ़ना चाहिए। स्वरूप की उपलब्धि अर्थात आत्म साक्षात्कार, आत्मज्ञान जो पतंजलि योग सूत्र में चर्चा मिलती है। यहाँ पर भी तुलसीदास जी लिखते हैं कि सब पूर्ण मन कब शांत होता है, तो समाधि की अवस्था में मन पूर्णतः शांत हो जाता है। तो ऐसी अवस्था में ये संभव हो पाता है। तो ये हमें उस ओर बढ़ने का हमें प्रयास करना चाहिए और इन रोगों से निपटना और जीवन जीने का तरीका सीखना चाहिए। मुख्य रूप से जो सबसे महत्वपूर्ण विषय है कि हम जीवन सही ढंग से जी। यहाँ बीमारियां तो हैं, लोभ, मोह, काम, क्रोध, अहंकार अनेक प्रकार से हैं। जब इनकी मात्राएं बढ़ती हैं, घटती हैं तो परेशान करती हैं। क्रोध ज़्यादा बढ़ेगा तो परेशान करेगा, लोभ ज़्यादा बढ़ेगा तो परेशान करेगा। तो इस प्रकार से ये विकार जब बढ़ते हैं तो हमें परेशान करते हैं, जीवन में अनेकों समस्याएं भी ले आते हैं, व्यक्तिगत स्तर पर ले आते हैं, मन को अशांत रखते हैं, मन को दुखी रखते हैं, अज्ञात भय बना को बनाकर रखते हैं। ऐसी कई चीज़ों से जीव गुजरता रहता है। ठीक है, तो ये सब स्थितियां हमारे साथ बननी शुरू हो जाती हैं। तो हमें इन सब पर विचार करना चाहिए और इन मानस रोगों का अब समाधान क्या है, तो मानस रोगों का समाधान भी गोस्वामी जी बता देते हैं कि समाधान भी यही है कि तुम भक्ति मार्ग पे चलो, तुम योग मार्ग पे चलो। कमठ पीठ जामही बरु बारा, बंध्या सुत बरु काहुई मारा, फूल ही नभ बरु बहुविध फूला, जीवन अल्लाह सुख हरि प्रतिकूला। कछुए के पीठ पर बाल निकल जाए मैं मान जाऊं, बर्फ में अग्नि प्रकट हो जाए मैं ये भी मान जाऊं। कमठ पीठ जामही बरु बारा, बंध्या सुत, बांझ स्त्री का पुत्र पैदा हो जाए मैं मान जाऊं। फूल ही नभ बरु बहुविध फूला, आकाश में अपने आप नभ, आकाश में अपने आप फूल खिल जाए ये भी मैं मान जाऊं।
ठीक है, लेकिन किसी के ये मानस रोग बिना भक्ति, बिना ज्ञान, बिना योग के अगर किसी के ठीक हो जाए तो यह कदापि संभव नहीं है, यह संभव नहीं है। तो ये संभव भी होता है ज्ञान योग से ही यह संभव होता है। तो हमें यह सब समझकर वैसा ही उपाय करना चाहिए, वैसा ही साधन करना चाहिए। ठीक है जिज्ञासु, इसीलिए इस चैनल पर जो है मात्र ये बातें ही, ये चर्चाएं ही नहीं होती या व्याख्यान ही मात्र नहीं होते, इस चैनल के माध्यम से DHYAN YOG का COURSE चलता है, ऑनलाइन COURSE MEDITATION का, वन मंथ का COURSE, एक महीने का DHYAN YOG का COURSE चलता है। और फिर प्राकृतिक चिकित्सा का COURSE चलता है, जिससे कि हम अपने शरीर को सही रख सकें, हम ऐसी क्रियाओं को समझें। क्योंकि देखिए प्राकृतिक चिकित्सा जो है बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि वैसे भी कोरोना का ये काल जहाँ पर बहुत सारी दवाइयाँ ही इस बीमारी की नहीं है, हमें खुद अपने स्वास्थ्य का ध्यान अत्यधिक रखना पड़ता है। तो प्राकृतिक चिकित्सा डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस है, बॉडी से जहर को निकालना, शरीर से विष को निकालने की प्रक्रिया हमें देता है, जिससे कि कीटाणुओं और जो विषाणु है, रोगाणु है, उनके शरीर में रहने की, जो वायरस है, बैक्टीरिया है, उनके शरीर में रहने की या टिकने की संभावना, अरे भाई उनके रहने की जगह चाहिए ना, और वो गंदगी में रहते हैं। शरीर में जब गंदगी नहीं रहेगी और जो विजातीय द्रव्य हैं, जो टॉक्सिक एलिमेंट्स हैं, क्रिएटिनिन है, यूरिक एसिड है, कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ा हुआ है, ये सब चीज़ें जब मैनेज हो जाएंगी और ये सब घट जाएंगी, आप इनको शरीर से बाहर निकाल देंगे तो बैक्टीरिया वायरस को काम करने की शक्ति नहीं मिलेगी, आपके शरीर में आ गए तो भी नहीं मिलेगी। ठीक है, तो इसीलिए रोगों को दूर करना, शरीर के रोगों को, मन के रोगों को, और जब हम अच्छे से प्राकृतिक चिकित्सा करते हैं तो DHYAN YOG, ध्यान करना भी हमारे लिए अच्छा हो जाता है, सरल हो जाता है, और साथ ही साथ DHYAN YOG से हमारे मन के रोग दूर होते हैं। DHYAN YOG से हमारा मन शांत होता है, हम अपने बारे में हमारा जो ज्ञान है वो बढ़ता है। हम दुनिया के बारे में जानने के पीछे पड़े हुए, लेकिन हम स्वयं को नहीं जानते, हम अपने मन को नहीं जानते, हम अपने कर्म संस्कारों को सही से नहीं पहचानते हैं, हम अपनी शक्तियों और कमजोरियों को नहीं जानते हैं, और DHYAN YOG से हम अपनी कमजोरियों का ज्ञान कर लेते हैं और हम अपनी शक्तियों की वृद्धि कर लेते हैं, हम अपनी चेतना को विकसित कर लेते हैं, हम अपनी कॉन्शियसनेस को डेवलप कर लेते हैं, हायर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस को अचीव कर जाते हैं हम। और जब ये सब चीज़ें हो जाती हैं, हायर लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस को हम प्राप्त कर लेते हैं, तो निश्चय ही हमें इसका बहुत लाभ मिलता है।
ठीक, इसलिए जिज्ञासु मित्रों, ये DHYAN YOG का ऑनलाइन कोर्स चलता है। आप इसकी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं कि मैं ये DHYAN YOG कैसे ज्वाइन करूं, आप करना चाहते हैं, कर सकते हैं। सशुल्क है, एक महीने का कोर्स है DHYAN YOG के लिए भी, और प्राकृतिक चिकित्सा के लिए भी एक महीने का कोर्स है। अगर आप इसकी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, कोर्स का लाभ उठाना चाहते हैं, बहुत सारे लोग लाभ उठा रहे हैं, अनेकों हजारों सैकड़ों की संख्या में लोगों ने इसका लाभ उठा चुके हैं। पिछले लगभग डेढ़ वर्षों से ये हम कोर्स चला रहे हैं, तो सैकड़ों की संख्या में लगभग हजार तक संख्या शायद पहुंची गई होगी, लोगों ने लाभ उठा लिया है। तो आप भी जरूर इसका लाभ उठाइए और लाभ उठाकर लाभान्वित होइए। ठीक है, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं ऐसे कोर्सेज का और लाभ उठाना चाहते हैं तो आप संपर्क कीजिए, Whatsapp मैसेज कर दीजिए या Telegram मैसेज कर दीजिए 9661802459 इस नंबर पे। डिस्क्रिप्शन में ये नंबर्स दिया, ये नंबर दिया हुआ है। आप इस नंबर पर Whatsapp मैसेज कर कर डिटेल्स ले लीजिए कि हमको कैसे ये कोर्स, और ये गंभीरता से करने वाला कोर्स है। ठीक है, DHYAN YOG का कोर्स, DHYAN YOG जो अंतर्मुखी कोर्स है जिसमें कि Guided Meditation, Transcendental Meditation सिखाया जाता है, अतेंद्रिय साधना सिखाई जाती है, इंद्रियों के परे जाकर हम अपने भीतर दिव्यता का दर्शन कर सकें, नाद ध्यान, डिवाइन आई एक्टिवेशन, प्रणव साधना, ये सारी क्रियाएं इसमें आ जाती हैं। गाइडेड ध्यान, निर्देशित साधना, फिर SPIRITUAL HEALING का कोर्स होता है, SPIRITUAL HEALING का भी कोर्स होता है साथ में DHYAN YOG के साथ। आप ज्वाइन करना चाहते हैं, लाभ उठाना चाहते हैं, लाभान्वित हुए, और ये जितने भी कोर्सेस हैं शास्त्र सम्मत आधारित आधार लेकर चलते हैं। ठीक ना, ये हमारे जो मूल शास्त्र हैं। आप एक बात बताइए कि योग का जन्म भारत में हुआ, ठीक है, जितने एक्सपेरिमेंट और जितने रिसर्च हुए, बड़े-बड़े योगी, योगी गोरखनाथ हुए, योगी मच्छंदर नाथ हुए, महर्षि पतंजलि हुए, महर्षि घेरंड हुए, एक से एक योग विद हुए हमारे, और उन्होंने एक से एक अनुसंधान किया। अब योग का कॉन्सेप्ट और योग क्या अमेरिका से चलकर आएगा, जरा सोचो खुद से। आजकल मैं देख रहा हूं कुछ लोग ये सोचते कि नहीं अमेरिका से ही कोई योग बताने आएगा तो ज्यादा परफेक्ट होगा क्या, तो बहुत बड़े गलतफहमी में आप हैं। इसलिए हम जो योग साधना और जो DHYAN YOG करवाते हैं वो शास्त्र सम्मत, शास्त्र पर आधारित होता है, शास्त्र सम्मत तरीके से होता है, अष्टांग योग पे आधारित होता है, विज्ञान भैरव तंत्र पे आधारित होता है।
इन सब शास्त्रों पे आधारित योग साधना हम करवाते हैं और DHYAN YOG के COURSE में होती है, SPIRITUAL HEALING के COURSE में चलता है और आप इसका लाभ उठाइए। बहुत लोग लाभ उठा रहे हैं। 14 मई से शुरू हो रहा है COURSE, बहुत विलंब ना कीजिए और COURSE का लाभ उठाइए, ज्वाइन कर लीजिए। प्राकृतिक चिकित्सा नेचुरोपैथी करना चाहते हैं जरूर करिए इसको, इसका भी COURSE चलता है ऑनलाइन। शरीर के रोगों के लिए, मन के रोगों के लिए बहुत लाभदायक है। असाध्य रोग जो दवाइयों से ठीक नहीं हो पाते, वो प्राकृतिक चिकित्सा के डिटॉक्सिफिकेशन प्रोसेस, गंदगी को बाहर निकालना सीखो सूक्ष्म स्तर पर, छोटे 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 मोटे लेवल पर गंदगी बाहर नहीं निकालना, अ, हमारे धमनियों से, हमारे आर्टरीज, वेन्स, वहां से गंदगी बाहर निकलना शुरू हो जाए तो फिर जब डिटॉक्सिफिकेशन अच्छे से होगा तो निश्चय ही आपका शरीर अच्छा होगा, आप स्वस्थ जीवन जिएंगे। तो चलिए इसी के साथ विचारों को विराम देते हैं। कल फिर मिलते हैं 9 बजे लाइव चर्चा में, ठीक है। रामचरितमानस, तो आज तुलसीदास जी ने रोगों का विषय, तो रोगों का निवारण भी बता दिया। समाधि के बिना, DHYAN YOG के बिना कहाँ से रोगों का निवारण कर पाओगे? और रोगों का निवारण आपको प्रैक्टिकल रूप में इस चैनल के माध्यम से DHYAN YOG COURSE के द्वारा दिया जा रहा है। लाभान्वित होइए, लाभ उठाइए, ज्वाइन कीजिए। बहुत बहुत आभार आप सभी का। संपर्क करके इसकी जानकारी जरूर ले लीजिए।